Nine ten. नमस्कार दोस्तों, एक सभी का आपका अपना YouTube channel exam update with Guruji YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आप हमारे YouTube channel पर पहली बार हैं, वीडियो को पहली बार देखते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शादी सम्मेलन को ऑन करना अपने, जिससे कि हमारी कोई भी न्यू वीडियो है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप हो सके। तो चलिए क्या दोस्तों, आज की वीडियो काम शुरू करते हैं। अब M B B S करने में दिव्यांगता नहीं बनेगी अड़चन, supreme court ने सुना दिया अहम फैसला। S C on M B B S students. Supreme court ने आज अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि केवल चालीस प्रतिशत दिव्यांगता के लिए किसी व्यक्ति को मेडिकल की पढ़ाई करने से रोका नहीं जा सकता है, जब तक कि कोई विशेष रिपोर्ट उस व्यक्ति को M B B S की पढ़ाई के लिए अक्षम नहीं घोषित कर दे। कोर्ट ने विकलांगता बोर्ड को भी निर्देश जारी किए हैं। Agency New Delhi. S C on M B B S students. Supreme court का कहना है कि केवल चालीस प्रतिशत दिव्यांगता के लिए किसी व्यक्ति को मेडिकल की पढ़ाई करने से रोका नहीं जा सकता है, जब तक कि कोई विशेषज्ञ रिपोर्ट उस व्यक्ति को M B B S की पढ़ाई के लिए अक्षम नहीं घोषित कर दे। खंडपीठ justice B R Gavai, Arvind Kumar और के वी विश्वनाथन की खंडपीठ ने मंगलवार को अपने अठारह सितंबर के दिव्यांगता होने भर से उम्मीदवार को नहीं रोक सकते। खंडपीठ ने कहा कि किसी दिव्यांग उम्मीदवार के M B B S की शिक्षा हासिल करने की क्षमता के आकलन के लिए विकलांगता मूल्यांकन बोर्ड की राय लेना आवश्यक है। उन्होंने कहा कि महज दिव्यांगता होने भर से किसी उम्मीदवार को M B B S की पढ़ाई के लिए अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता है। विकलांगता बोर्ड को दिया ये निर्देश। विकलांगता बोर्ड के मूल्यांकन से ही उम्मीदवार M B B S की पढ़ाई आगे जारी रख सकता है या नहीं, यह निर्धारित होगा। सर्वोच्च अदालत ने यह भी कहा कि विकलांगता बोर्ड को अगर लगता है कि कोई उम्मीदवार कोर्स आगे जारी नहीं रख सकता है तो उसे इसके कारण भी स्पष्ट करने चाहिए। supreme court ने यह फैसला एक छात्र ओमकार की याचिका पर दिया है, जिसने स्नातक चिकित्सा शिक्षा विनिमय उन्नीस सौ सत्तानवे कानून को चुनौती दी है। इसके तहत चालीस प्रतिशत या उससे अधिक दिव्यांग उम्मीदवार को M B B S करने की अनुमति नहीं है। दूसरी ओर पंजाब पंचायत चुनाव पर रोक लगाने की याचिका पर supreme court ने आज अपना फैसला सुनाया है। supreme court ने नामांकन प्रक्रिया में कथित अनियमितताओं के आधार पर पंजाब में चल रहे पंचायत चुनावों पर रोक लगाने से मंगलवार को इनकार कर दिया और कहा कि अगर अदालतें मतदान के दिन चुनावों पर रोक लगाना शुरू कर देंगी तो अराजकता होगी। सी जे I D Y Chandrachud ने टिप्पणी करते हुए कहा कि अगर मतदान आज शुरू हो गया है तो हम इस स्तर पर कैसे हस्तक्षेप कर सकते हैं। उच्च न्यायालय ने इसकी गंभीरता को समझा और चुनाव पर लगी रोक हटा दी। सी जे आई ने कहा कि अगर हम मतदान रोकते हैं, वह भी मतदान के दिन, तो अराजकता होगी।
आवाज दे। काट ले यार।